इन चार परकार की इस्ट्रियों से कभी साधी मत करना बरवाद हो जाओगे। इस्ट्रियों से कभी विवा नहीं करना चाहिए। को अच्छे से नहीं समान पाते हैं। तक चोना आलक की निशानी होता है। आज सी इस्ट्रियों घर को साथ नहीं रख पाती। और घर में लक्षने की कित्रा बना रखने के लिए साथ सवाई बहुत जुरूरी होती है। घर में गंची होने से गरीवी बढ़ती है। माता या पिता के तरफ से कोई रिस्ता हो। कभी भी किसी व्यक्ति को उस नर्गी से साधी नहीं करनी चाहिए। उसका रिस्ता हमारे माता पिता से हो। एक ही बंस में साधी करने से अनुवानशिक दिवार्य होने की भी संभावनाई है। दुष्ट पुरूस से सम्मझ रखने वाली इस्त्री को दुष्ट पुरूस से में जोल नहीं बनाना चाहिए। ऐसा करने से मैलाएं तभी भी किसी भी मुस्किल में पस सकती है। दुष्ट पुरूस उस इस्त्री का पिर्योग अपने नीजी हित के लिए भी कर सकता है। तो ये थी चार मैलाइं जिससे कभी विवा नहीं करना चाहिए। ये थी एसलिम्यूस की रिपोर्ट अ क्षीए लिए भूप में भूपती लूपती!! वहाई!! घ्ल लंज लेँए है कि शेपड़ लेटीजिकरे वेज़ाती!! आप